इंडिया स्पिक्स डेली में आपका स्वागत है इंडिया स्पिक्स डेली को सब्सक्राइब करें इसके बेल आइकन को जरूर दबाएं जोईन बटन के जरिए आप इसकी सदस्यता जरूर लें और यदि इसका कंटेंट आपको गुनवत्ता पुर्ण लगता है तो आप 100 रु नमस्कार इंडिया स्पिक्स डेली में आप सबका स्वागत है मैं हूँ संदीब देव ऐसा दिमाग खराब हुआ है फारुक अब्दुल्ला का कि वो कोसित कर रहे हैं कि किसी भी तरह से 320 फिर से बहाल हो जाए और 320 नहीं बहाल होगा तो उनकी दुकांदारी चौपत हो जाएगी फारुक अब्दुल्ला ने कहा है चीछ से लागू कराएंगे 370 कस्मीर की पूरी घाटी को फारुक अब्दुल्ला के बाप सेख अब्दुल्ला और जवाला लेहरु ने मिलकर बरवाद किया तवाह किया पूरे कस्मीर घाटी को का हराकरन कर दिया और आज जब 370 हटा है तो पहले ये हरे देश के पास जाके पूरे भारत को आइस्थिर क रहे हैं ये इन्होंने कहा नेशनल कॉंफरेंस के अध्यक्श है फारुक अब्दुल्ला ने कहा कि चीन की मदफे जम्मू कफमीर में फिर से नुच्छे 370 बहाल किया जाएदा बीजे पी ने साफ साफ कहा कि फारुक अब्दुल्ला देश तरो ही है और बीजे पी के के फिलाल के बयानों को सुनेंगे तो आप पाएंगे ये दोनों ही एक ही सिक्के के दो पहलू है जिसे एक हफ्ता पहले कहा था प्रधान मंत्री कायर है प्रधान मंत्री चुपा हुआ है प्रधान मंत्री डड़ा हुआ है असल में हमारे हरे और लाल परोसी को जिस प्रकार की नर्मी और भारत को लेकर जिस प्रकार की बेसरमी इनके मन में है ये बात अब सवाल खड़े करती है लाल और लाल पहले हरे पर अटेक हुआ सर्जिकल तो सवाल फिर एयर स्ट्राइक तो सवाल गलबान किया उसे बाला कोट किया तो चुपके मिलाकात तब सवाल गलबान कि से बड़े बड़े माल आ रहे हैं इन सब के पास और हमें ये मुर्क बनाते हुए ठकते रहे आपने खुद देखे कि लाल परोसी के साथ कॉंग्रेस पार्टी राहुल गांदी ने जा कर समझोते कि दोजार आट में और राजीब गांदी फांडेशन में उस लाल परोसी से द अपनी विरासत को आगे बढ़ाता रहा जनता को नोचता रहा गिद्ध की तरह ये दोहरे और लाल परोसी के ये एजेंट खुलकर सामने आ रहे हैं और इनका मुखटा उतरता चला जा रहा है 24 सितंबर को फारुक अब्दुल्ला ने कहा था कि अगर आप जम्मू कस्मीर में जाकर लोगों से पूछेंगे कि क्या वह भारतिये हैं तो लोग कहेंगे नहीं हम भारतिये नहीं हैं ये फारुक अब्दुल्ला इतना बरादेश द्रोई है उसी स्टेट्मेंट में ये भी कहा था कि अच्छा होगा अगर हम चीन से मिल जाएं यानि कस्मीर घाटी को ये चीन से मिलाना चाहते हैं फारुक अब्दुल्ला और आज उन्होंने कहा कि हम चीन की मजद से 370 को लागू करेंगे चीन की जो विस्तारवादी नीती है जिसकी पूरी दुनिया में अलोचना हो रही है भारत के गदडार उसे जाज ठारा रहे हैं उसके साथ हाथ मिला रहे हैं और ये पहली वार नहीं है कहाणी कमदुल्लाग की का छटा ध्याया पढ़िए उसमें आपको गधार दिखेंगे जो 62 की युद्ध में चीन के पक्ष में उत्रे हुए थी जासूसी कर रह थे इसलिए फारुक अब्दुल्ला हो या राहुल गांधी हो इन सबसे बच कर रहिए कि कब आपको बेच देंगे और आपको सुमारिया की का दर्सन यहीं करा देंगे यह साफ साफ ठाहराते हैं इनके वक्त तब इनको देश विरोधी ठाहराते हैं इसमें कुछ कहने की 370 को लागू किया जाएगा अनुचे 370 और अनुचे 351 को दुबारा लागू करवाने और जम्मु कस्मीर को राज का दर्जा दिल्वाने के लिए मैं पर्तिवद्दू चाहे चीन से हाथ इनको मिलाना पड़े यह बात देख लिजे और जब संसत का मांसुन सत्र चल ला आ जम्मु कस्मीर की जन था गरीब रही यह माला माल रहे इनके यह फारुक अब्दूल्ला और मुफ्ती की फैमिली ने करोर लापो डॉलर बनाए और अब यह हरे अब तक हरे सहांत मिला कर यहां दासत पैदा करते थे अब यह लाल को मिला कर दासत गरदी करना चाहते हैं वो रखा है उसने यह बात इन्हें समझ में आना चाहिए यह समझ में नहीं आएगा क्योंकि यह भारत बिरोजी है इनका खांदान ही भारत बिरोजी है इसलिए इनको यह बात समझ में नहीं आएगा बात जब आपको चीन की चली रही है तो आपको बताओं कि भारत सरकार जानती है कि देश के अंदर बड़े प्रेमाने पे गद्दार चुपे बैठे हैं इसलिए भारत सरकार ने चीन के हर चाल को नाकाम करते हुए टी-90 टैंको को सहने वाले 54 पुल को तयार किया है और ना सिफ तयार किया है बलकि 44 पुलों का उद्गाटन तो आज रच्छा मंत्री राधना सिंग्जी ने ही किया है भारत अच्छीन के बीच में जारी सीमा बिवाद के बीच सोंबार को साथ राज्य और केंद्र सासित प्रदेश में सड़क सीमा संग्ठन बियारो द्वारा बनाए गए 44 पुलों का वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये रच्छा मंत्री राजना सिंग्जी ने उद्गाटन किया देश की सीमाओं को सुरच्छित करने के जिशा में ये सबसे आहम है कि सासो राज्य चाइना से लगते हैं बियारो द्वारा निर्मी तिंग 44 पुलों में से 10 जम्मू कस्मीर में, 7 लद्दाक में, 2 हिमाचल प्रदेश में, 4 पंजाब में, 8 उत्राखंड में, 8 अरुनाचल प्रदेश में और 4 सिक्किम में है इसके अलाबा और नाचल प्रदेश के तवां के लिए ने चीपू की सुरंग की भी आधार सिला रखी, मोधी सरकार वहाँ पर इंफ्रास्टेक्टर को कैसे विक्सित कर रही है, कितनी तेजी से विक्सित कर रही है, यह आपको पता चलेगा रच्छा मंद्री ने कहा कि अब हमारे उत्री और पूर्वी सिमाओं पर बनाई गई इस सिती से हम सब पूरी तरसे परचित हो चुके हैं, पहले उन्होंने हरे परोसी का नाम लिया और अब लाल परोसी का नाम लिया, और कहा ऐसा लगता है कि एक मिशन के तहर सिमा विवा और इनका खांदान माल कूटता है, रचा मंद्री जी ने नहीं कहा, मैं कह रहा हूं। सन्द और नागरिक परिवहन की सुभधा बढ़ेगी हमारे ससस्त्र बल के कर्मी उन इलाकों में बड़ी संख्या में तैनात हैं जहां साल भर परिवहन की विवस्ता नहीं होती और परिवहन आपको कहेंगी कि क्या बोल ले हो तो कारगिल से हमारे सैनिक उतर जाते थे इस ठंड में तभी तो हरे ने कबजा किया था इसलिए उसको मजबूत करना कितना महत्पुन आपको कारगिल से समझ में आएगा इन पुलों का निर्मान इस छेतर में आम लोगों के साथ साथ तेना के लिए भी फायदे मंद रहेगा और ये जो है बहुत बड़ा फैसला है और ये सब सभी 44 पुल नीतिक तोर पर बहुत ही आहम इलाके में है इससे सैनिक अपने साजो समान हथियार को आवाजाही करने में उनको बहुत सुविदा होगी इसमें सैनिवल को मदद मिलेगी साथ पुल तो चीदे लद्दाख में ही है इसमें और इसमें जो है आप जितने भी औस्थाई पुल थे उनको औस्थाई बना दिया गया पहले और spe chicks में आव्या से चीन की से कि वैसे हैं जो है करी नदी नालों इस पर चीन की सीमा के पास बाइस पुल ऐसे हैं जो एक हिमाचर प्रढ़ देजगे जार, दार्चा में त्यार किया गया, जिसके लंबाए 300 मीटर है, तो ये बहुत बदा फैसला है, इसके बात बात ये है, कि T90 टैंकों तक के भार को वहन कर सक्ते हैं, ये पुल, यानि टैंकों की आवाजाही, तोपों की आवाजाही, ये सब पहले नहीं हो सकтे हैं, पुल नहीं थे और स्थाई थे इन पुलों से ये आवाजा ही हो सकते हैं ये 44 पुल BRO द्वारा बनाया जा रहा है 102 पुलों में से ही हैं इस से पहले 10 पुलों की सुरुवाद हो चुकी थी तो 44 और 10 54 पुल बन कर तयार हो चुके हैं सेन चमता को मजबूत करने के लिए टी नांटी टैंक तक अब इसमें आसानी से ले जाए जा सकेंगे कनेक्टिवीटी बहुत बढ़ेगी आपको बताओं कि इसे हमारे लाल और हरे परोसी और उसके जो ये पार्टनर्स हैं उनको अंदर बड़ी बिचैनी है झालो